नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sanskrit सरस्वती पर। मैं रामकुमार शास्त्री आप सभी sanskrit प्रेमी अनुरागियों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। प्यारे साथियों, हम जो कुछ भी यूट्यूब चैनल के माध्यम से पढ़ रहे हैं, बार बार आप कहते हैं कि हमें इसके नोट्स वगैरह चाहिए, ऑनलाइन व्याख्या चाहिए, टेस्ट सीरीज चाहिए, तो अब हम सबको जो भी सामग्री हम पढ़ रहे हैं उसकी online test series, online test series की व्याख्यात्मक वीडियो, साथ ही पीडीएफ नोट्स, ई नोट्स और ई बुक, प्रिंटेड नोट्स, ये सारी सामग्री यदि आप चाहते हैं तो आप Sanskrit Saraswati app mobile play store पर जाकर download करें, इंस्टॉल करें और पढ़ें। विस्तार पूर्वक से जो सामग्री आप यहाँ पढ़ रहे हैं उसकी सारी की सारी प्रिंटेड ई बुक, ई नोट्स और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। आज का वीडियो हम देखते हैं। वीडियो के अंत में आप मुझे जरूर बताइएगा आज का वीडियो कैसा लगा। कमेंट्स बॉक्स में आप कमेंट्स करके जो लिखते हैं उससे मुझे और ऊर्जा मिलेगी और अब बेहतर हम आगे सीखते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं।
शुक्लां ब्रह्मविचारिसारि परिमाम् आद्यां जगद्व्यापिनीं वीणापुस्तकधारिणीम् अभयदां जाड्यान्धकारपहां हस्ते स्फाटिकमालिकां विदधतीं पद्मासने संस्थितां वंदे तां परमेश्वरीं भगवतीं बुद्धिप्रदां शारदां बुद्धिप्रदां शारदां।
अब देखिए इसके बाद <clears throat> अपनी जो अगली संधि है उसका नाम है अनुस्वार संधि। बार बार हम यही कहे जा रहे हैं कि प्लस से पहले वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा अक्षर हो, बोले पांचवा अक्षर क्यों नहीं आता? तो देखिए साथियों, पांचवा अक्षर भी आएगा और संधि का नाम हो जाएगा अनुस्वार संधि। क्रम से हम पढ़ रहे थे चर्त्व, जस्त्व, अनुनासिक, और उसी क्रम में हम चौथे नंबर पर जो संधि पढ़ रहे हैं उसका नाम है अनुस्वार संधि। संधि के नाम से ही पता चल रहा है कि वास्तव में हम यहाँ क्या बनाने वाले हैं, अनुस्वार बनाने वाले हैं। जैसा संधि का नाम वैसा संधि में काम होता है। इसका मतलब यहाँ आप क्या बनाने वाले हो, अनुस्वार न। जब अनुस्वार बनाओगे तो संधि का नाम क्या हो जाएगा, अनुस्वार संधि। अच्छा, इसके सूत्रों की हम चर्चा करें तो यहाँ पर भी याद रखिएगा दो सूत्र हम पढ़ने वाले हैं। एक सूत्र का नाम है मौनुस्वारः, एक सूत्र का नाम है मौनुस्वारः, और एक सूत्र इसके साथ और चलेगा, उस सूत्र का नाम है नश्च अपदांतस्य झली। नश्च अपदांतस्य झली जोड़ेंगे तो नश्चापदांतस्य झली।
दोनों सूत्रों की प्रसंगति को हम देखेंगे। ये कौन सी स्थिति में अनुस्वार का काम करेगा, किसको करेगा, ये अलग परिस्थिति में किसको अनुस्वार का कार्य कब करता है। तो अनुस्वार संधि के प्रसंग में हम जो काम करने वाले हैं वो काम है कि हम यहाँ वास्तव में अनुस्वार बनाने वाले हैं। अब वो अनुस्वार किसका बनेगा वो तो हम सीखेंगे। स्वर के पीछे आने वाली एक बिंदु का नाम याद कीजिए, हम क्या पढ़ रहे थे, अनुस्वार। तो चलो <clears throat> अनुस्वार संधि में हम अनुस्वार बनाने का कार्यक्रम देखते हैं। मैं ऐसा करता हूँ, इन दोनों सूत्रों को एक ही साथ ले लेता हूँ, या फिर हम एक एक सूत्र को भी सीख सकते हैं। तो सबसे पहले जो सीखने का सूत्र है क्रमानुसार अनुस्वार संधि में, वो है हमारा मौनुस्वारः। सूत्र का नाम है मौनुस्वारः और इस सूत्र में ही इसका अर्थ लगभग छिपा हुआ है। ये देखिए, पहला पद है मह और दूसरा पद क्या है आपका अनुस्वार। हो गया नहीं इसी में अर्थ देखो समझ में आ रहा होगा थोड़ा थोड़ा कि मैं को क्या हो जाता है, अनुस्वार हो जाता है। तो पहले सूत्र का जब हम अर्थ करेंगे, यहाँ पर भी पहले की तरह ही जिसे आपने भी पढ़ा था अनुनासिक संधि में, अजस्त संधि में, कि कहीं कहीं पदांत में कार्य होता है, कहीं कहीं अपदांत में कार्य होता है। <clears throat> अब पदांत में कब कार्य होता है, अपदांत में कब होता है, वो भी हम सीखते हैं। याद रखिएगा, पहला जो प्रसंग चल रहा है जो हम पढ़ रहे हैं ना, मैं सामान्य समझ के लिए आपको, ताकि आप समझ जाओ कि दोनों सूत्रों में अर्थ क्या है। तो हम जो सबसे पहले पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं हम पदांत में अनुस्वार संधि का कार्यक्रम, यानी पदांत में अनुस्वार संधि कब होती है वो हम सबसे पहले सीख रहे हैं। सूत्र का अर्थ करते हैं। सूत्र कहता है, मान लीजिए किसी पद के अंत में कोई भी संस्कृत का शब्द हो, पद हो, और उसके पद के अंत में आपको मिल जाएगा कौन सा वर्ण, म वर्ण आपको मिल जाए, और उस म वर्ण के बाद में आपको मिल जाए कोई सा भी हल वर्ण। दोस्तों ह का मतलब हम बहुत विस्तार से व्यंजन वर्णमाला में सीख रहे थे, बताइए क्या नाम था उसका, व्यंजन। तो हल कहो कि व्यंजन कहो, बात एक ही थी ना। तो पदांत यानी किसी शब्द रूप के अंत में, किसी भी धातु रूप के अंत में यदि आपको मान लीजिए म मिल जाए तो उस म के स्थान पर बताइए क्या हो जाएगा, अनुस्वार हो जाता है। कब? जब उस म के बाद में हल वर्ण या व्यंजन वर्ण हो। इसका मतलब स्वर वर्ण नहीं होना चाहिए। बोला ये कैसे होता है? तो आइए साहब, जैसे हरि को नमस्कार करता हूँ, हरि शब्द में द्वितीय एक वचन में क्या बनता है, हरिम, और नमस्कार करने के अर्थ में आप क्या लिखते हैं, वंदे। पढ़िएगा एक बार क्या लिखा मैंने, हरिम प्लस वंदे। अब यहाँ दिखा प्लस से पहले म, म के बाद में है व, कौन सा वर्ण है ये, हल वर्ण है ना। तो हल वर्ण के परे रहने पर किसी भी शब्द के पद के अंत में, अब पद का मतलब समझ रहे होंगे आप, शब्द रूप या धातु रूप के अंत में। तो धातु रूप की प्रसंगति तो यहाँ कहीं मिलेगी नहीं उदाहरणों में, आपको शब्द रूप ही मिलेगा। चेक करो, देखिए शब्द रूप है क्या। बोला हरि हरि हरयः हरीम, भाई साहब द्वितीय का एक वचन, पद है, पद के अंत में म पदांत है और आगे हल वर्ण है, तो बताइए इसको हम क्या बना लेंगे? अनुस्वार। और आपका शब्द क्या बन गया? हरिम बंदे। म के स्थान पर अनुस्वार हुआ है इसलिए इसका उच्चारण भी म के समान ही दिखाई देता है। इसी प्रकार से राम की वंदना करता हूँ, राम शब्द का द्वितीय एक वचन में क्या बनता है? रामम। और बताइए नमस्कार करता हूँ, वंदना करता हूँ, बंदे, द्वितीय का एक वचन पद है, पद के अंत में अनुस्वार है, बन गया रामम बंदे। और आगे बढ़े साहब, इसी प्रकार से पाठम स्मरति, किसको स्मरण करता है? पाठ को स्मरण करता है। पाठ का द्वितीय विभक्ति एक वचन में क्या बनेगा? पाठम। पद के अंत में वो मिला म, इसको हम कर देंगे अनुस्वार, शब्द बन जाएगा पाठम स्मरति, बन जाएगा ना। इसी प्रकार से अपनी माता को प्रणाम या नमस्कार करता है, जब दुख में नमस्कार करता है तो षष्ठी होती है और सामान्य याद करे तो द्वितीय हो जाती है। इसी प्रकार से जैसे पाठम रटते, पाठ को क्या करता है? रटता है, पाठम रटते, पाठम रटते। लीजिए पाठ शब्द का द्वितीय वचन में पाठम, आगे क्या है? रटते, मिल गया क्या पदांत में म, आगे मिला व्यंजन वर्ण, बताइए म के स्थान पर अनुस्वार, और आगे क्या है? रटते। ठीक है। और देखिए साहब, इन उदाहरणों के अलावा जहाँ जहाँ भी हमको पद के ऐसा कार्य करने का सौभाग्य मिलेगा, हम सभी स्थानों पर बताइए उसको क्या बनाते चलेंगे? म। जैसे आगे आ जाओ, <clears throat> जैसे यहाँ लिखा है मैंने सम उपसर्ग, याद रखिएगा सम एक प्रादि है, ठीक है, इसी को हम सामान्य बोलचाल में उपसर्ग कह देते हैं। और ये सारे के सारे प्रादि वास्तव में क्या होते हैं? अव्यय। और अव्यय को अपने आप ही सिद्ध क्या मानेंगे आप हमेशा? पद। जब भी मैं कोई उपसर्ग का नाम लूँ, प्रादि का नाम लूँ, आप समझ जाना ये अव्यय है और अव्यय वास्तव में क्या होता है? पद होता है। तो सम जो उपसर्ग है आपकी नज़र में और मेरी नज़र में जो ये प्रादि है, अव्यय है, ये अपने आप में क्या है? एक पद है। और पद के अंत में क्या मिला आपको? म। आगे लिखा स्मरणम, सम स्मरणम, बताइए पदांत मिला म, आगे व्यंजन वर्ण हल वर्ण है ना, तो सम के म को आप क्या बना लोगे? अनुस्वार, और आगे स्मरणम जोड़ेगा, शब्द आपका बन गया संस्मरणम।
क्या बना? संस्मरणम। सम प्लस सारह, सम प्लस सारह, बताइए क्या बनेगा? संसारह बन जाएगा संसारह। माँ के स्थान पर आप क्या कर देंगे? अनुस्वार कर देंगे। <clears throat> ठीक है, उसी प्रकार से सम प्लस वदति या वादः, सम प्लस वादः, हालांकि यह अलग प्रक्रिया भी हो सकती है ना। सामान्य हम करेंगे सम के मैं को अनुस्वार और बन जाएगा संवादः। इसी प्रकार से हम जब वर्ग का कोई सा भी पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा अक्षर लेवें तो याद रखिएगा अनुस्वार तो बनता है, लेकिन अनुस्वार को आगे जा करके अनुनासिक वर्ण, नाक वाले वर्ण जिनको मैं कहता हूँ, उन नाक वाले वर्णों को मिलने पर अनुस्वार के स्थान पर आगे वाले का पांचवा भी हो जाता है। इसलिए कहीं ना कहीं मैं उन सभी उदाहरणों को रोके रखा हूँ। हम सिर्फ अभी वो समझेंगे जिसके पास नाक वाला नहीं है। जैसे त्वम पठसी, तुम क्या करते हो? पढ़ते हो। त्वम के मैं मिला आपको पदांत में प्रथमा के वचन में, हमने बनाया इसको अनुस्वार और आगे क्या है? पठसी। ठीक है, उसी प्रकार से यहाँ हम सीखेंगे जैसे पाठम पठति, किसको पढ़ता है? पाठ को पढ़ता है। वही पदांत मिला आपको म, उसकी जगह क्या हो जाएगा? अनुस्वार, और आगे लिखेंगे आप पठति। ठीक है, मतलब जहां जहां भी आपको पद के अंत में मैं मिलेगा उस म के स्थान पर आप क्या करने वाले हो? अनुस्वार। कुछ उदाहरण दुनिया भर के हैं, पर मैंने उन उदाहरणों को इसलिए नहीं लिखा क्योंकि जब आगे कोई ऐसा अनुनासिक परिवार वाला वर्ण दिख जाएगा जिसके वर्ग में अनुनासिक वर्ण होगा तो वो अनुस्वार आगे पर सवर्ण में कन्वर्ट हो जाता है। इसलिए मैंने उन उदाहरणों को अभी तक लिखा नहीं है, रोके रखा है, है ना। इसलिए मैंने प को लिया है, मैंने र को लिया है, मैंने स को लिया है, क्योंकि इनके बाद में, हालांकि यहाँ भी हो सकता है, ध्यान रहे ये उदाहरण जो मैंने लिखा है वो भी उसी के प्रसंग में हो सकता है, तो वो सब मैंने अभी यहाँ लिखे नहीं है। जैसे ऐसे और कुछ भी लिख सकते हैं आप, फलम पतति, है ना, फलम पतति, प्रथमा विभक्ति और द्वितीय विभक्ति वचन में क्या बनता है? फलम। ये भी पद के अंत में है, ये लीजिए अनुस्वार कर दिया, आगे पतति। तो ऐसा कोई भी ले सकते हैं जिसके पास में अनुनासिक ना हो। चलिए चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अब पढ़ते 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 हम चले गए सम प्लस राट, सम प्लस राट। और हम जब इसको बना रहे थे तो हमारा मन कर रहा था कि हम इसको बना लें। अब मुझे बताइए, सम पद है, पद के अंत में माह, आगे व्यंजन वर्ण मिला, मेरा मन कर रहा था कि मैं इसको क्या बना लूं? अनुस्वार। और अनुस्वार बना करके क्या लिख दूं? सम्राट। लेकिन देखो देखने में अजीब लग रहा है ना भाई, आपने ऐसा पढ़ाई नहीं है तो अजीब लगेगा ना। बोला आपको अजीब ना लगे इस बात का पाणिनि ने पूरा ख्याल रखा है और उन्होंने कहा कि ऐसा मत करो, जुल्म हो जाएगा। बोला क्या नियम बना दिया?
तो उन्होंने इसको रोकने के लिए एक अपवाद नियम बना दिया। ये सिर्फ पदांत मौनुस्वार सूत्र का अपवाद है। कहते हैं कि भैया मौनुस्वार है कि दादागिरी हर जगह नहीं चलेगी, मौनुस्वार को कहीं कहीं हम रोकेंगे और जो अपने जिस स्तर पर हम तैयारी कर रहे हैं उसके लिए हम एक अपवाद अवश्य पढ़ेंगे। वो अपवाद जो लिखा गया उसका नाम है मौराजी समह क्वौ। मौराजी समह क्वौ, <clears throat> मौ राजी समह क्वौ, मौराजी समह क्वौ। मैं राजी तो सम कौन, ऐसा आप याद कर सकते हैं। पढ़िएगा क्या लिखा है मैंने, मौराजी समह क्वौ। क्या है इसका अर्थ? तो सूत्र का अर्थ दिया है, कहते हैं कि सम उपसर्ग के जो माँ है उस म को अनुस्वार नहीं होता। सम उपसर्ग के म को, क्योंकि मैंने बोला ना उपसर्ग सम हमेशा पद मान के चलेंगे आप, ये अंडरस्टूड है, अपने आप मान लीजिए कि उपसर्ग हमेशा पद मान के चलेंगे हम। तो सम उपसर्ग है, ये पद है, पद के अंत में मैं मिला, इसको यदि मान लीजिए अनुस्वार प्राप्त हो रहा हो, हलवर्ण पर में हो, तो बोले अनुस्वार मत करो। कब मत करो? तो कंडीशंस है। यदि उसके बाद क्विप प्रत्यय लगा हुआ राज धातु का कोई रूप हो, कौन सा प्रत्यय लगा उसमें? क्विप प्रत्यय। कौन सी धातु के साथ? राज धातु के साथ। तो याद रखिएगा ऐसी राज धातु जिसमें कौन सा प्रत्यय लगा हो? क्विप प्रत्यय लगा हो। जिस स्तर पर हम तैयारी कर रहे हैं वहाँ शास्त्र की बातें ज़्यादा सार्थक नहीं है, फिर भी मैं सीधे शब्दों में आपको बताता हूँ कि सम उपसर्ग आगे हो और राज धातु का रूप पर में हो जिसमें क्विप प्रत्यय लगा हो। क्विप एक ऐसा प्रत्यय है जिसमें सारे वर्णों का लोप हो जाता है, है ना। अलग अलग सूत्र हैं, हलंत्यम से प जाता है, कैलाशक को तदिते ले जाता है, वेर प्रक्त से जो है वह ले जाता है, इस प्रकार से ई उपदेश अनुनासिक ले जाता है। सारे के सारे जो प्रत्यय है उसका पूरा का ही क्या हो जाता है? लोप हो जाता है। इसको बोलते हैं हमारी व्याकरण शास्त्र में सर्वापहारी लोप, सर्व अपहारी लोप बोलते हैं। तो बसता कुछ ही नहीं है, लेकिन क्विप प्रत्यय लगने से कई सारे सूत्र हैं जिनके द्वारा इनको अलग अलग कार्य किए जाते हैं। आगे की प्रक्रिया में क्या होता है, राज धातु के स्थान पर मूर्धन्य जो है ना, उसको मूर्धन्य श आदेश होता है, तो राज का क्या बन जाता है? राश। और आपने अभी अभी पढ़ा था थोड़ी देर पहले जो अगली क्लास थी, पिछली क्लास थी, उसमें कि श को जस्तु कार्य जब हम करते हैं तो वहां पर होता है राड, और राड को आगे जाकर चर्तु कार्य करोगे तो बन जाएगा राट। तो एक वचन में जब रूप बनते हैं, इसके जब शब्द रूप चलाओगे ना आप सम्राट के, तो शब्द रूप में ये प्रक्रिया इस तरह से चलती है। वापस आता हूं मैं, क्या कहता है आपसे ये वार्त सूत्र कि भैया सम उपसर्ग के मैं को अनुस्वार मत करो। कब? जब राज धातु का जो कि प्रत्यांत लगी राज धातु पर में हो। अब राज धातु में व्यंजन वर्ण था, मैं को अनुस्वार करने भागा भागा कौन आ रहा था? मौनुस्वार। बोला देख भैया राज धातु आगे है, उसमें कि प्रत्यय भी लगा है, अब यहाँ तो अनुस्वार नहीं करेगा। जब अनुस्वार नहीं करोगे तो ये जो आपका इतना लंबा चौड़ा अनुस्वार दिख रहा है ना, ये नहीं होगा। और जब ये नहीं होगा तो ऐसा का ऐसा रह जाएगा। ये देखिए सम प्लस, अब मैंने डायरेक्ट लिख रहा हूं, ध्यान रहे, राट। क्यों? क्योंकि राज धातु से यहाँ क्विप प्रत्यय लगा है और उसके प्रत्यय के लोप होने के बाद जय आदि को कई सारे कार्य हुए हैं। अनुस्वार नहीं करेंगे तो म व्यंजन वर्ण है, दूसरा व्यंजन वर्ण रा है, उसमें र की आय में संयोग हुआ, बन गया सम्राट। अब अच्छा लग रहा होगा, देखो आप, अब लग रहा है कि वास्तव में यह है सम्राट। तो शब्द जैसे पढ़े जा रहे हैं ना वैसे के वैसे ही पाणिनि आपको पढ़वाना चाहते हैं। उनको लगा यार ये तो गलत हो जाएगा, अनुस्वार वाला तो सम्राट हमने देखा ही नहीं है, ये सम्राट जसता है। नियम बना दिया मोराजी समक्व कि भैया राज धातु पर में हो कि प्रत्ययन तो सम के मैं को मई बनाए रखो। एक वचन में क्या बनता है वहां पर, एक राजा हो तो सम्राट, द्विवचन भी हो सकता है, जैसे सम प्लस राजौ, वही राज धातु है, आगे लिखो वापस, मैं को अनुस्वार नहीं करेंगे, क्या बन जाएगा सम्राजौ। इसी प्रकार से सम प्लस राजह बनता है वहां बहुवचन में, पीछे मिला दीजिए सम प्लस राजह, तो बहुत सारे सम्राट हो तो उनको क्या बोलते हैं, सम्राजः, सम्राट, सम्राजौ, सम्राजः। इसी तरीके से सम प्लस राधा, सम प्लस राधा, ये देखिए सम उपसर्ग है ना, तो मैं को हम अनुस्वार नहीं करेंगे ना, और आगे क्या बन जाएगा समराधा, है ना भाई, बन गया ना समराधा। अच्छा नहीं बनेगा क्या? क्यों नहीं बनेगा? क्योंकि आगे राज धातु का रूप में नहीं है, और जब राज धातु का रूप में नहीं है तो भैया इसको मना भी नहीं करेंगे। जब मना नहीं करोगे तो फिर मैं को क्या हो जाएगा, अनुस्वार, और आपका शब्द क्या बन जाएगा वहां, समराधा। <clears throat> आई बात समझ में? तो सम उपसर्ग के मैं को अनुस्वार मत करना, सीधी भाषा में कहें सम्राट बनाना है तो सम्राट में मैं को अनुस्वार नहीं होता है, तो सम्राट के लिए मना है तो नहीं करेंगे भैया, जैसा आप कह रहे हो वैसी मेहरबानी। तो सूत्र कौन आ रहा था, मोनुस्वार। मना कौन करेगा, मोराज समक्वौ। नंबर दो, ये जो आपने पदांत में अभी अनुस्वार संधि का कार्य देखे हो, जरूरी नहीं है कि पदांत में ही मैं को अनुस्वार होता है। एक और नियम हमारे पास में है जो आपसे कहता है कि अपदांत में भी अनुस्वार संधि का कार्य होता है। इसलिए हेडिंग क्या हो जाएगी हमारी, अपदांत में अनुस्वार संधि का कार्य। अपदांत में कौन सी संधि का कार्य हम सीखेंगे अब, अनुस्वार संधि। चलिए कौन करेगा ये काम? इस काम को करने के लिए हमारे पास नंबर दो सूत्र है, नश्च पदांतस्य झली। नश्च अपदांतस्य, आ रही ना आवाज, अपदांतस्य, और आगे लिखा है इसने झली। नश्च अपदांतस्य झली। पढ़िएगा एक बार इसको, नश्चापदांतस्य झली। अब सूत्र का अर्थ क्या है, सूत्र आपसे क्या कहना चाहता है, सूत्र का अर्थ क्या है, तो सुनो ध्यान से। कहते हैं कि मौनस्वार सूत्र तो पद के अंत में काम कर रहा था ना, कह रहा था कोई भी शब्द रूप हो उसके अंत में होना चाहिए, धातु रूप उसके अंत में होना चाहिए। ये कहता है कि मेरे ये फर्क नहीं पड़ेगा, मेरे पद के अंत में नहीं बल्कि अपद का मामला हो और उसके अंत में भी, जो पद नहीं है ना वो अपद है, और उस अपद के अंत में भी यदि मान लीजिए कहीं आपको क्या क्या मिल जाए, या तो आपको मिल जाए म या फिर आपको मिल जाए न, क्योंकि सूत्र में देखो क्या लिखा है, न यानी न को और च का मतलब जो पहले कर रहे हो म को, उसको भी, दोनों को ही क्या हो जाता है भैया, अनुस्वार हो जाता है। लेकिन अब की बार हल वर्ण की जगह देखो क्या लिखा है इसने, झल वर्ण लिखा है। और ये झलाम जशवंते झलाम जजशी, ऐसे करके हम कितनी ही बार झल पढ़ के आ रहे हैं, आ रहे हो ना। झल में आप देखेंगे प्रत्याहार है, कहाँ से स्टार्ट करोगे, झ से, झ भय घड़ धस जब गड़ दस खप चटत चटतौ कपय सससर हल। तो लगभग लगभग जो आपके वर्ण आते हैं वर्ग का पहला, दूसरा, तीसरा और लगभग चौथा वर्ण पर में होम, ठीक है। और इसके अलावा तीनों जो स है ना भैया वो भी आ जाएंगे, शा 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 पर में हो। ये लीजिए साहब, लगभग लगभग ये आपको मिलेंगे, इसलिए मैं इनको लिख देता हूँ, ठीक है। उस सूत्र में इस सूत्र में क्या फर्क है, पहली बात तो अभी लास्ट में पढ़ेंगे हम सारांश में कि वो केवल मैं का ही अनुस्वार करता है, ये मैं और न दोनों का अनुस्वार करता है। वो केवल किसी शब्द रूप के अंत में या धातु रूप के अंत में ही जो मैं मिलेगा उसको अनुस्वार करेगा। ये यदि धातु के अंत में भी मिल जाए, शब्द के अंत में मिल जाए, यानी वो शब्द रूप हो चाहे ना हो, धातु रूप नहीं हो, बीच में भी यदि आपको मैं और न मिल जाए तो उसको भी अनुस्वार कर देता है। यदि मैं थोड़ा डिटेल में इसको और बिखेर के आपको सिखाना चाहूँ और आपसे इसको सिखाने के बाद समय कहूँ तो याद रखिएगा, अपद का मतलब क्या है। तो अपद से मतलब है या अपदांत से तात्पर्य क्या है। तो अपदांत से दोस्तों तात्पर्य है कि मान लीजिए आप sanskrit का कोई शब्द रूप पढ़ रहे हैं या बना रहे हैं, या मान लीजिए आप sanskrit का कोई धातु रूप बना रहे हैं और उस शब्द रूप या धातु रूप के मध्य, अंत में नहीं, मध्य में, सीधा समझिएगा मेरी बात को, मध्य में मान लीजिए आपको क्या मिल जाए, मैं या न, तो उसको बताइए क्या हो जाता है, अनुस्वार हो जाता है। यानी पहले वाला सूत्र केवल मैं को शब्द रूप या धातु रूप के अंत में अनुस्वार करता था, ये वाला सूत्र आपके शब्द रूप और धातु रूप के बीच में यदि आपको मैं और न साथ में मिल जाए तो दोनों में से कोई सा भी मिले तो उसको भी क्या बना देता है, ये अनुस्वार बना देता है। बोला ऐसे कैसे हो जाता है, आइए हम सीखते हैं।
जैसे यशस शब्द के जब हम शब्द रूप बनाते हैं तो वहां प्रथमा और द्वितीय के द्विवचन में यशस का यशान और आगे जो जस प्रत्यय आता है उसका रूप बनता है वहां पर शी, ये स्थिति वहां हो जाती है। अब ये देखिए पूरा का पूरा मिला दूंगा ना तो ये तो शब्द रूप हो जाएगा, तो पूरा मिलने पर शब्द रूप होगा, उसके अंत में यदि पूछे तो मैं क्या बताऊंगा, ये बताऊंगा। लेकिन ये देखो शब्द रूप के बीच में आपको न मिल गया, बोला यशान तो नहीं होता, रामान की तरह ये शब्द होता ही नहीं है, ये संस्कृत का शब्द रूप होता ही नहीं है। यदि ये शब्द रूप होता, लेकिन ये संस्कृत में कहीं होता ही नहीं है, ये बनता है यशाह यशसी यशांसी, तो ये पूरा जो बनेगा वो शब्द रूप है। पूरे के अंत में तो ई है, ये बीच में पड़ गया ना, तो बोला भैया बीच में हो चाहे कुछ भी हो, हम तो न को क्या करेंगे, बीच में होने पर अनुस्वार बनाएंगे। देखो देखो न आगे मिला स, आता है क्या भैया जल में, एक दो तीन चार और तीनों स, बना लो अनुस्वार, ये लीजिए यशान सी। अब ये आपका पद है प्योर, इसके अंत में क्या है, ई, नॉट न। पयस शब्द को चलिए, पयः पयसी पयांशी, ये देखिए सेम सी स्थिति है ना, ये भी शब्द रूप के अंत में है, बीच में है, अंत में नहीं है। यहाँ पर भी बीच में आ जाए तो बीच में आने पर न को क्या हो जाता है, अनुस्वार। क्या बन गया, पयांसी। मन शब्द का नाम सुना है आपने, मनः मनसी मनांसी, ये सब नपुंसकलिंग शब्द जो मैं लिख रहा हूं आपको। मनः मनसी मनांसी, ये शब्द रूप पूरा है, बीच में ना मिला, बना देंगे इसको हम अनुस्वार, क्या बन गया, मनांशी बन गया। और देखिए इसी तरह से आगे हम पढ़ रहे हैं, विद्वान शब्द पढ़े हो, विद्वान शब्द का जब द्वितीय बहुवचन प्रथमा बहुवचन बनाते हैं वहां विद्वान और आगे सह मिल गया ना झलका स, आगे मिला न, ये पूरा पद बनेगा, लेकिन ये बीच में आ गया। लीजिए साहब कोई दिक्कत नहीं है, बीच में न को तो अनुस्वार होता है। कौन बोला, नश्च पदांतस्य झली बोला। इसी प्रकार से धनून शब्द से भी जब हम रूप बनाते हैं वहाँ मूर्धन्य शकार दिखाई देता है और इसके रूप बनाओगे क्या बन जाएगा, धनून शी. ये देखिए सकार का पाठ भी यहाँ किया गया है ना, ये लो साहब क्या बन गया, धनून शी. आगे बढ़ो, <clears throat> मारने की धातु होती है हन। हन शब्द के जब रूप चलाते हैं मध्यम पुरुष में हन लट लकार में कौन सा प्रत्यय आता है, सी। देखो ये पूरा तो धातु रूप होगा, पूरा धातु रूप होगा तो वो पद होगा, और पूरे धातु रूप के जो अंत में होगा ना वो कहलाता है पद के अंत में। और ये पूरा पद है क्योंकि ये धातु रूप पूरा बन जाएगा, लेकिन धातु रूप के कहाँ आ गया ना, बीच में, इसलिए इसको बोलते हैं अपदांत। लीजिए साहब इसको हम कर लीजिए, क्या बन गया, हंशी। इसी प्रकार से लिट लकार के जब रूप बनाते हैं तो हन प्लस शते, बताइए न को भी क्या कर देंगे हम बीच में है ना, ये भी ये भी लिट लकार का पूरा धातु रूप होता है, ये पूरा पद होता, पूरे पद के अंत में तो आप देख रहे होंगे क्या है, ए है, लेकिन यहाँ बीच में काम कर रहे हैं न को, तो ये कहलाएगा अपदांत न। वही करेंगे अनुस्वार, आगे हो जाएगा हंशते, ऐसा।
ठीक है। और देखिए <clears throat> यशस, पयस, मनस, यशस, धनुष, विद्वास, इसी तरह से आप चाहो तो लिख सकते हैं हन प्लस सा, बताइए क्या बन जाता है? हंसा। क्या बन जाता है? हंसा। इसी तरह से जरूरी नहीं है कि अपद के अंत में न ही हो, ये बोला सूत्र की नश्चापदांतस्य जली, मैं को भी तो भैया अनुस्वार होता है। आइए साहब मैं के उदाहरण भी सीखते हैं। जैसे <clears throat> आक्रम, आंग उपसर्ग पूर्वकात क्रम धातु से हम करते हैं, वही लिट लकार का रूप बनाना चाहते हैं, लिखा आक्रम, आगे क्या है? शते। ये देखिए पूरा क्रियापद बनेगा आपका, यानी पूरा धातु रूप बनेगा मिलाने पर। लेकिन अभी आप देख रहे हैं धातु रूप के बीच में, तो ये पद के अंत में नहीं बल्कि ये धातु के अंत में है, धातु रूप के बीच में है, इसलिए इसको हम कहेंगे अपदांतम। और अपदांतम को भी नश्चापदांत से झली सूत्र से क्या हो जाता है? अनुस्वार, और आपका रूप क्या बन जाता है? आक्रमशते। ठीक है, इसी प्रकार से आक्रम यहां हम करेंगे, बहुवचन में ले लीजिए आक्रम शंते, वही सेम स्थिति है, धातु के पीछे है, धातु रूप के बीच में है, वही हम कर लेंगे इसको अनुस्वार, क्या बन जाएगा? आक्रमशन्ते। तो मेरे कहने का मतलब है कि मैं को जो अनुस्वार आप जो देख रहे होंगे, यदि समझ पा रहे होंगे ना आप, तो मैं को कहाँ कहाँ अनुस्वार होता है, तो मैं इसको शॉर्टकट में थोड़ा ले चलता हूँ कि दोनों सूत्रों में क्या फर्क है। एक सूत्र तो आपने पढ़ा है मौनुस्वार, यही पढ़े हो ना, और एक सूत्र आपने पढ़ा है इधर बराबर में नश्चा पदांतस्य झली। तो दोनों नियमों को जो हम सामान्य लोग हैं सीखना चाहते हैं, जो संस्कृत अनुरागी है उनके लिए है। बाकी याद रखिएगा जो सामान्य संस्कृत पढ़ रहे हैं दसवीं क्लास के बाद, जिनके सूत्र कहीं भी चर्चा में दिमाग में नहीं घुसते हैं, वो तो एक ही बात याद रखो कि म और न प्लस से पहले मिल जाए और बाद में व्यंजन वर्ण हो तो उसको क्या बना दो, अनुस्वार बना दो। इससे ज़्यादा दिमाग लगाना नहीं हमको। लेकिन जो थोड़ा बहुत सूत्रों का संस्कार रखते हैं तो सुनो ध्यान से, ये जो सूत्र आपने पढ़ा है वो बताइए किसका अनुस्वार करता है? म का। किसका अनुस्वार करेगा? म का। और करेगा कहाँ? पदांत में। कौन मिले पदांत में आपको? पदांत के अंदर आपको मिल जाएगा माँ, और उसके बाद में कौन सा वर्ण हो? हल वर्ण। तो बताइए फिर ये क्या कर देगा उसको? अनुस्वार। दूसरा जो आप सूत्र देख रहे हैं वो मिलेगा आपको कहां पर? शब्द रूप या धातु रूप के बीच में, यानी अपदांत में संधि कार्य करता है। बोला किस किस को करता है? तो ये मैं को भी करता है और ये साथ में न को भी करता है। क्या करता है? अनुस्वार करता है, बशर्ते इसके बाद में हल नहीं, यानी सारे के सारे व्यंजन वर्ण नहीं, बल्कि जो झल में आने वाले वर्ण हैं कौन कौन? पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और तीनों स।
यही सीख रहे हैं ना। इस प्रकार से होने पर यह काम करता है। इसमें भी एक चीज देख रहे होंगे आप, इसका मतलब ये हुआ कि न को केवल पद के बीच में होता है, जबकि म को शब्द के अंत, शब्द रूप के अंत में भी होता है और शब्द रूप के बीच में भी अनुस्वार का कार्य होता है। तो सीधी भाषा में कहें तो म को अनुस्वार होता है पदांत में भी, यानी किसी भी शब्द रूप या धातु रूप के अंत में भी, और न को अनुस्वार होता है केवल धातु रूप के या शब्द रूप के बीच में। अब सोच रहे होंगे कुछ लोग यार ये पता नहीं क्या पढ़ रहे हैं हम, तो याद रखिएगा सीधी भाषा में कहें तो भैया मैं और न प्लस से पहले हो और उसके बाद में कोई व्यंजन वर्ण आ जाए तो उसको आप अनुस्वार बना देंगे शॉर्टकट में। ये मिला मैं या फिर मिला न और उसके बाद में आ जाए कोई भी व्यंजन वर्ण तो आपको इसको क्या बनाना है, अनुस्वार। आपके काम की चीज सिर्फ ये है, ठीक है। पहला सूत्र क्या था, मौनुस्वार, और दूसरा क्या पढ़े हम, नश्चा पदांतस्य झली। <clears throat> पढ़िएगा इसको अब आराम से आप।